हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका। आज हम बनाएँगे मीठे पकौड़े, जो बहुत ही आसान है। एक बार आप मेरे तरीके से बनाकर खाएँ, आई थिंक आप सबको पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए चाहिए हमें एक कटोरी आटा। उसमें हम मिक्स करेंगे गुड़। गुड़ को हमने तोड़कर गर्म पानी में घोल दिया है और इसका हम एक अच्छा सा बैटर बनाएँगे। अब ये हो गया है अच्छे से मिक्स। अब इसमें हम डालेंगे वन पिंच नमक, नारियल कद्दूकस किया हुआ। आपके पास है तो आप डाल सकते हो, वरना स्किप कर सकते हो। इसमें डालेंगे किशमिश और जाएगा फिर सफ़ेद तिल। ये सारे चीज़ें ऑप्शनल है, इसको हम आटे और गुड़ से ही बना सकते हैं, फिर भी ये बहुत अच्छा लगता है। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँगे। अब हमारा घोल हो गया है तैयार। इसको हम 20 मिनट के लिए ढक कर रख देते हैं। अब 20 मिनट हो चुके हैं। अब चलिए पकौड़ों को तल लेते हैं। अब तेल गरम हो गया है, चलिए पकौड़ों को तलते हैं। अब पकौड़े नीचे से ब्राउन हो जाएं, उसके बाद हम इनको पलटेंगे। अब पकौड़े नीचे से थोड़े से पक गए हैं तो हम इनको पलट भी देंगे और जो जुड़े हुए हैं उनको अलग कर देंगे और इनको मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। जितने ही अच्छे से ये पकेंगे उतने ही टेस्टी लगेंगे, उतने कुरकुरे होंगे। तो इनको पकने देते हैं हम। अब पकौड़े हमारे पक चुके हैं और बहुत अच्छे से पक चुके हैं, ये पूरे ब्राउन हो गए हैं। अब इनको हम निकाल लेते हैं। एक प्लेट में टिश्यू पेपर पे निकालेंगे। अब ऐसे ही हम सारे पकौड़ों को तल लेंगे।
अब पकौड़े बनकर हैं तैयार। मीठे पकौड़े बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत ही पसंद आते हैं। सबसे अच्छी बात तो यह है कि हम हमारे घरों में ऐसी रेसिपीज़ बनाकर ज़्यादा से ज़्यादा बाहर की चीज़ों को अवॉइड करते हैं। इसे आप कभी भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में ये बताएँ कि आप इस रेसिपी को क्या कहते हैं। Thanks for watching.